क्या आप सरकारी नौकरी के तलाश में हैं? तो आपके लिए यह खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है। झारखंड के हर गांव के लिए निकला है ग्रामीण चौकीदार की बम्पर वेकेंसी। मैं तो कहूँगा यह सुनहरा मौका हाथ से जाने न दे। नमस्कार, मैं हूं रविकांत भगत। मेरा यूट्यूब चैनल सुविधा 2010 के प्लेलिस्ट रोजगार दर्पण में आपका हार्दिक अभिनंदन। तो साथियों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे ग्रामीण चौकीदार के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकता है, शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, आरक्षण कैसे होगा, चयन प्रक्रिया क्या होगी, वेतनमान क्या है और साथ में बात करेंगे आवेदन कैसे और कहाँ करेंगे। वीडियो शुरू से अंत तक बिना स्किप किए ध्यान से देखें, सुने और समझे। वीडियो शुरू करने से पहले नए दर्शक चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें ताकि इस प्रकार के समाचार आपको मिलते रहे। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देख लीजिए, ये नोटिफिकेशन पढ़ रहे हैं और नोटिफिकेशन लंबा है। हम लोग इसको इसमें जो है ना मेन मेन शब्दों को यानी कि मेन मेन पॉइंट्स को ही बात करेंगे। तो देख लीजिए, ये जो है ऊपर में विज्ञापन संख्या है वन बटा दो हज़ार चौबीस और क्या है कि देखिए, सरायकेला खरसावां जिला अंतर्गत चौकीदार पद के लिए सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन। तो ये सिर्फ सरायकेला खरसावां का ही हम नोटिफिकेशन पढ़ रहे हैं। ऐसे हर जिला यानी कि हमारे झारखंड के 24 जिलों में सभी जो जिलाधिकारी यानी कि डीसी कार्यालय से निर्गत किया हुआ है और इसके तहत प्रत्येक गांव में एक एक चौकीदार की नियुक्ति होगी। इसके लिए क्या-क्या नियम है, क्राइटेरिया है, क्या आपका शैक्षणिक योग्यता है, जो सब हम एक एक करके बताते जाएंगे। आप लोग ध्यान से सुने और तुरंत आवेदन करें और ताकि आपका सपना पूरा हो कि आप सरकारी job तलाश कर रहे हैं। ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। देख लीजिए, ये पद जो है ना इस तरह से आपका हर जिला में इसी तरह से दिखेगा। हर जिला से जो है देख लीजिए, ये पद का नाम है चौकीदार, रिक्तियों की संख्या तीन तीन सौ सत्तावन। ऐसे हर जिले में जितने गांव है सब गांव का में एक एक ये है आपका वैकेंसी निकाला गया है चौकीदार के लिए, ग्रामीण चौकीदार के लिए। देख, देख लीजिए यहाँ सरायकेला खरसावां का जहाँ तक बात करें तो अनारक्षित है 142, अजजा यानी कि एसटी के लिए 146 और अनुसूचित जाति के लिए 3, अति पिछड़ा वर्ग के लिए 1, पिछड़ा वर्ग के लिए 15 और ई डब्ल्यू एस एन की दिव्यांगजनों के लिए 50 है। कुल इस तरह से तीन सौ सत्तावन पद के लिए वैकेंसी निकाला गया है ये सरायकेला खरसावां के लिए। ऐसे ही आपके ज़िले जहां आप जहां से आप देख रहे हैं उसी ज़िले के में जाकर आप उपायुक्त कार्यालय में जाकर इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं और अपना जो सपना है पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं। आगे चलते हुए देखते हैं कि इसका क्या-क्या क्राइटेरिया है। देख लीजिए, ये क्षैतिक आरक्षण, आरक्षण के बारे में अगर बात करें तो इसमें कुछ नियम बनाया गया है, आपको ध्यान देना होगा। देख लीजिए, इसमें खेल कूद यानी कि खेलकूद से संबंधित जो है, खेलकूद कोटा से आपका दो पद दिया जाएगा। और है एक जो निःशक्त जन यानी कि दिव्यांग जनों के लिए चार प्रतिशत आरक्षण रखा गया है। और राजभाषा विभाग जो जो आरक्षण कोटि के अनुसूचित जनजाति के आरक्षण कोटे से दो प्रतिशत पद किनको दिया जाएगा? आदिम जनजाति को दिया जाएगा। ठीक है, इस तरह से अगर देखा जाए कि और जो बताया गया है कि इसमें देख लीजिए पाँच प्रतिशत महिलाओं के लिए आरक्षित रखा गया है। ठीक है, तो चलिए ये हुआ आरक्षण की बात। तो हम लोग आगे बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में। देख लीजिए आप एकदम बहुत ही साधारण शैक्षणिक योग्यता रखा गया है। इसमें आपको ध्यान देना होगा कि कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो मान्यता प्राप्त किसी संस्थान या बोर्ड से दसवीं कक्षा की उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अभ्यर्थी के स्थानीय नीति रीति रिवाज जो है ना, ये भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य है। और विशेष करके देख लीजिए एक सात दो हज़ार चौबीस तक दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होना जरूरी है। ठीक है, ये है आपका शैक्षणिक योग्यता रखा गया है। उसके बाद जो उम्र सीमा के बारे में नोट फाइव में दिया हुआ है, उम्र सीमा के बारे में अगर बात करें तो देख लीजिए न्यूनतम उम्र सीमा जो है ना अट्ठारह वर्ष रखा गया है। ठीक है, और अधिकतम उम्र सीमा के बारे में लिखा जाएगा अनारक्षित जो यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए पैंतीस वर्ष और पिछड़ा या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए सैंतीस वर्ष, महिला अनारक्षित पिछड़ा या अत्यंत पिछड़ा वर्ग सभी के लिए अड़तीस वर्ष रखा गया है। ठीक है, अनुसूचित जाति जनजाति पुरुषों के लिए रखा गया है चालीस वर्ष। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हुए देखा जाएगा इसमें क्या क्या छूट दिया हुआ है। और आज तक जो अवैतनिक रूप से चौकीदार के रूप में कार्य कर रहे हैं वैसे अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दिया जाएगा और उम्र सीमा में दस वर्ष की छूट भी दिया जाएगा। ठीक है, तो आयु सीमा की गणना कहाँ से किया जाएगा ये देख लीजिए, एक सात दो हजार चौबीस की तिथि से आयु सीमा का गणना किया जाएगा। और जो विशेष करके और जो क्राइटेरिया रखा गया है देखिए नोट सिक्स में, अभ्यर्थी यथासंभव संबंधित बीट क्षेत्र का स्थायी निवासी होना अनिवार्य है, यानी कि जिस गांव से है उसी गांव से संबंधित व्यक्ति को प्राथमिकता दिया जाएगा। ठीक है, और यहाँ नोट सेवन में लिखा हुआ है अभ्यर्थी को साइकिल चलाने का ज्ञान अवश्य होना चाहिए। ठीक है, आगे चलिए हम लोग देखते हैं इसके क्या क्या क्राइटेरिया रखा गया है। नियुक्ति प्रक्रिया, ठीक है, किस तरह से चयन होगा इस पर हम लोग बात करते हैं। लिखित परीक्षा होगा, जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा लिखित परीक्षा में पचास अंक की ली जाएगी। लिखित परीक्षा में सम्मिलित सामान्य ज्ञान और स्थानीय भाषा से संबंधित जैसे जनजातीय भाषा, मुंडारी, हो, भूमिज, संथाली, कुड़ुक, क्षेत्रीय भाषा, कुरमाली, बांग्ला, बंगाल, बांग्ला, उड़िया या उर्दू इस संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। लिखित परीक्षा में न्यूनतम तीस प्रतिशत अंक है ना, तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। सफल उम्मीदवारों को सूची one point one is to three की संख्या में तैयार किया जाएगा। ठीक है, यानी कि एक के पद में अगर तीन व्यक्तियों को हम लोग इसमें पैनल में रखा जा सकता है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं शारीरिक माप के बारे में। अगर शारीरिक मापदंड क्या होगा इसके बारे में। ठीक है, शारीरिक मापदंड को देखा जाए तो थोड़ा सा देखिए लीजिए, न्यूनतम शारीरिक मापदंड जो रखा गया है ऊंचाई के मामले में सामान्य श्रेणी में आपका 160 सेंटीमीटर और पिछड़ा वर्ग या अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 160 और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए 155 सेंटीमीटर ऊंचाई और महिलाओं के लिए 148 सेंटीमीटर ऊंचाई जो हाइट में रखा गया है। ठीक है, आगे हम लोग देखेंगे लिखित परीक्षा में जो है ना सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान और स्थानीय भाषा से संबंधित 50 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, जिसमें डेढ़ घंटा समय रहेगा और गलत उत्तर के लिए कोई अंक कटौती नहीं होगी। शारीरिक जांच में अगर शारीरिक जांच देखा जाए, लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण एवं शारीरिक माप में अंकित न्यूनतम शारीरिक मापकारी अभ्यर्थी के जांच में भाग लेंगे। सभी अभ्यर्थी एक मील दौड़ में भाग लेंगे, यानी कि इसके शारीरिक जांच में एक मील का दौड़ होगा। और उसके लिए जो है हम बता दे रहे हैं आपको, देख लीजिए, ये पुरुषों के लिए पाँच मिनट या उससे पहले अगर दौड़ एक मील पूरा करता है तो उसको बीस अंक दिया जाएगा, पाँच मिनट के बाद छः मिनट तक उसको दस अंक दिया जाएगा। ठीक है, अधिक समय लेने वाले निहर्ती समझे जाएंगे, मतलब उसको हम लोग इस पैनल से बाहर निकाल दिया जाएगा। महिलाओं के लिए जो अगर देखा जाए आठ मिनट में, आठ मिनट में अगर एक मील का दूरी तय करते हैं तो बीस अंक और आठ मिनट से दस मिनट के बीच होगा तो दस अंक, इससे अधिक समय अगर लगता है तो उसको बाहर कर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे, ये जो है <clears throat> आपको चौकीदार नियमावली जो है संशोधन संबंधी विभागीय अधिसूचना के तहत ये सब किया जाएगा। ठीक है, चलिए इसको कोई महत्व नहीं रखता, बाकी देख लीजिए मेधा सूची जो है कैसे तैयार होगा। मेधा सूची जो है, मेधा सूची के बारे में बात करें तो लिखित जो परीक्षा है प्राप्त अंक है, शारीरिक जांच के पश्चात अंक या कार्यानुभव से प्राप्त अंक की योग के आधार पर मेधा सूची तैयार किया जाएगा। इसमें लिखित और शारीरिक जांच में जो अंक मिलेगा और कार्य जो कार्यानुभव है, यानी कि पहले से जो अवैतनिक रूप से कार्य कर रहे हैं उनका भी एक एक्स्ट्रा वेटेज मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए तो चिकित्सीय परिमाण प्रशिक्षण, इसमें नियुक्ति के पूर्व सफल अभ्यर्थियों को स्वास्थ्य जांच की जाएगी। सरकारी सेवक के रूप में अपने कर्तव्यों के निर्वहन तो आवश्यक शारीरिक एवं मानसिक स्वस्थता मापदंड के आधार पर योग्य पाए जाने के स्थिति में ही नियुक्ति होगी, ठीक है। चलिए और एक है परिवीक्षा के बारे में बताया गया है। चौकीदार पद पर बहाली पर, परिवीक्षा आधार पर की जाएगी। परिवीक्षा की अवधि दो वर्ष की होगी, ठीक है। यानी कि ये जो नियुक्ति है ये दो वर्ष के लिए होगा, ठीक है। अगर किसी चौकीदार की सेवा परिवीक्षा की अवधि में संतोषजनक नहीं पाया जाता है, ठीक है, तो परिवीक्षा की अवधि एक वर्ष के लिए बढ़ाई जा सकती है, ठीक है। वर्णित अवधि के दरमियान भी सेवा संतोषजनक नहीं पाया जाए तो परि परिस्थिति में सेवा समाप्त किया जाएगा, ध्यान रखिएगा। यानी कि आपको दो साल के लिए रखा जाएगा, उसमें देखा जाएगा आपका कार्य प्रणाली किस प्रकार है, ठीक है। उसके बाद अगर वेतनमान को देखा जाए, ये जो बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है वेतनमान। वेतनमान होगा पी बी वन मतलब पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड वेतन जो है ना अठारह सौ से आधारित सप्तम पुनरीक्षित वेतनमान के आधार पर रखा जाएगा, ठीक है। और इसको शेड्यूल वन के पे मैट्रिक लेवल अठारह हज़ार से लेकर पाँच छप्पन हज़ार पाँच सौ के मूल वेतनमान यानी कि अठारह हज़ार तथा समय समय पर देय भत्ता जरूरी होगा। ये बहुत ही अच्छा बात है, आप लोग ध्यान से देखें और सुने समझें और इस पर अपना आवेदन पूर्ण कर दें। आवेदन प्रक्रिया अगर देखा जाए, आवेदन प्रक्रिया की बात करें, आवेदन प्रक्रिया में लिखा जाएगा, देखिए उम्मीदवार को एक विहित प्रपत्र में अपना कागजात, शैक्षणिक अंक प्रमाण पत्र के साथ स्व प्रमाणित प्रति आरक्षण हेतु दवा हेतु सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत अद्यतन आवासीय या जाति प्रमाण पत्र, जन्म तिथि से संबंधित शैक्षणिक प्रमाण पत्र, ये सब आपको देना होगा। पासपोर्ट साइज का दो फोटो लगेगा, ठीक है। उसके बाद सामान्य जो अपना जिला के उपायुक्त कार्यालय में आप अपने ये भेज सकते हैं। और भेजने का भी जो नियम है वो भी हम बता रहे हैं आपको। ये निर्धारित तिथि से पहले ही आपको जमा कर देना होगा, ठीक है। इसमें आवेदन करने की जो प्रक्रिया है, इसमें बंद लिफाफे में निबंधित डाक यानी कि स्पीड पोस्ट या रजिस्ट्री पोस्ट के द्वारा ही आपको भेजा जा जाना है, ठीक है। इस तरह से अगर देखा जाए तो अपना हर जिला के जो आपका वेबसाइट है उस वेबसाइट में जाकर आप इसको देख सकते हैं। ऊपर से नीचे तक एकदम ध्यान से पढ़े और पढ़ने के पश्चात इसको पूरा फॉर्म को भरते हुए आगे इसका काम कर दे, ठीक है।
इसके बाद अगर शुल्क देख लीजिए, आवेदन शुल्क के बारे में बताया गया है, इसमें अनारक्षित पिछड़ा या अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपया, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए एक सौ रुपया और उनका पोस्टल ऑर्डर या बैंक ड्राफ्ट जो है अपना जिला के उपायुक्त के नाम पर भुगतान होगा, उसको संलग्न करना अनिवार्य होगा। परिचित परीक्षा जो तिथि है, परीक्षा तिथि दैनिक समाचार पत्र के माध्यम से अभ्यर्थियों को सूचित कर दिया जाएगा। और जो अपना प्रभाव, जो आवेदन भेजने का जो प्रमाण पत्र रख, ये पता रखा गया है, वो अपने जिला से उसी एन आई सी डॉट के कार्यालय से आप पार, आपका पता लगा सकते हैं कहाँ भेजना है। यहाँ तो लिखा है प्रभारी पदाधिकारी सामान्य शाखा उपायुक्त कार्यालय सरायकेला खरसावां। ठीक है, इस तरह से आप तुरंत अपना आवेदन पत्र भेज दें और तैयार में जुट जाए ताकि आप ग्रामीण चौकीदार बन सके।